आसनसोल में बदला सीन, क्योंकि आ रही है भोजपुरी क्वीन। जी हां, BJP ने शनिवार को एक सौ पचानवे उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की। इस लिस्ट में भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार PAWAN SINGH को पश्चिम बंगाल के आसनसोल सीट से उम्मीदवार बनाया गया। परसों ऐलान हुआ और कल उन्होंने सोशल मीडिया पर ऐलान कर दिया कि चुनाव नहीं लड़ेंगे, कारण निजी बताया है। लेकिन दिल्ली से लेकर के बंगाल तक के सियासी गलियारों में चर्चा तेज हो गई है कि BJP ने पहली लिस्ट के उम्मीदवारों में हार के डर से सरेंडर कर दिया है। लेकिन असली कहानी कुछ और है। हम उस असली कहानी को जानेंगे और ये भी जानेंगे कि हीरो की जगह BJP किस हीरोइन को उतारने की प्लानिंग कर रही है। दरअसल PAWAN SINGH के आसनसोल से लड़ने के नाम के ऐलान के आधे घंटे ही बीते थे कि सोशल मीडिया पर PAWAN SINGH को ट्रोल किया जाना लगा। उनके भोजपुरी फिल्मों के पोस्टर्स शेयर किए जाने लगे। BJP के विरोधी पोस्टर्स के जरिए PAWAN SINGH की फिल्मों को महिलाओं का अपमान और अश्लील बताकर मुद्दा बनाना शुरू हो गया था। सूत्रों के अगर माने तो इसी के चलते, इसी के बाद PAWAN SINGH को टिकट वापस करना पड़ गया। BJP नहीं चाहती थी कि पार्टी की तरफ से ये संदेश जाए कि उनका टिकट वापस लिया गया है, लिहाजा PAWAN SINGH खुद ने ही निजी कारणों का हवाला देकर सोशल मीडिया पर इसका ऐलान कर दिया। अब सवाल यहाँ ये है कि PAWAN SINGH के आसनसोल छोड़ने के बाद BJP वहां किसे चुनाव लड़ाएगी। आसनसोल झारखंड से सटा हुआ एक इलाका है और यहाँ बड़ी संख्या में बिहार के लोग रहते हैं। साल दो हज़ार उन्नीस में बाबुल सुप्रियो BJP के टिकट पर जीते थे। उनके पाला बदलने के बाद इस सीट से टी एम सी ने शत्रुघ्न सिन्हा को चुनाव लड़ाया था। अभी वो सांसद भी हैं। अब राजनीतिक गलियारों में चर्चा है इस बात की कि BJP आसनसोल से शत्रुघ्न सिन्हा के खिलाफ भोजपुरी हीरोइन अक्षरा सिंह को चुनाव लड़वा सकती है। अक्षरा सिंह भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री का एक बड़ा नाम है, एक बड़ा चेहरा है। बिहार और बिहार से बाहर के भोजपुरी प्रेमियों के बीच अक्षरा लोकप्रिय नाम है। अभी राम मंदिर के उद्घाटन के मौके पर भी अक्षरा सिंह ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जमकर तारीफ की थी। पिछले साल अक्षरा प्रशांत किशोर की जन सुराज से भी जुड़ी थी, लेकिन PAWAN SINGH के टिकट कटने के बाद राजनीतिक गलियारों में तेजी से चर्चा है कि अक्षरा सिंह BJP की चॉइस हो सकती हैं। असल में आसनसोल का जो ये सियासी समीकरण है उसमें बिहार वोटर्स की जो है भूमिका वो बहुत ही ज्यादा अहम मानी जाती है। आसनसोल में गैर बंगाली वोटर्स करीब पचास प्रतिशत है। इनमें से ज्यादातर मूल रूप से बिहार झारखंड के रहने वाले लोग हैं, जो कि कोयला खदान, स्टील फैक्ट्री में काम किया करते हैं। PAWAN SINGH से जुड़े विवादों को छोड़ दे तो अक्षरा सिंह भोजपुरी इंडस्ट्री की इस वक्त की सबसे बड़ी हीरोइनों में से एक है, जो कि पिछले दस सालों से काम कर रही हैं।
इंस्टा पर छह मिलियन से ज्यादा फॉलोअर्स वाली अक्षरा भोजपुरी की दर्जन भर से ज्यादा हिट फिल्में दे चुकी हैं। साल दो हज़ार बाईस के उपचुनाव में शत्रुघ्न सिन्हा के मुकाबले BJP ने अपनी विधायक अग्निमित्रा पॉल को उतारा था, जो कि हार गई थी। इसलिए BJP की पहली चॉइस यहां बिहारी वर्सेस बिहारी ही करने की है कि अगर अक्षरा सिंह ज्वाइन करती हैं तो मामला ऐसा हो जाएगा कि एक तरफ शत्रुघ्न सिन्हा जो कि खुद बिहार के हैं और दूसरी तरफ अक्षरा सिंह जो भी जो कि बिहार से हैं, तो ये एक तरीके से बिहारी वर्सेस बिहारी हो जाएगा। आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर रखें कि आपको क्या लगता है कि क्या BJP अक्षरा सिंह को चुनावी मैदान में उतारेगी, क्या अक्षरा सिंह को चुनावी मैदान में उतरना चाहिए या नहीं। कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताएं और चुनाव से जुड़े हर एक मुद्दे से अपडेटेड रहने के लिए आपको एबीपी लाइव को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना होगा। मैं थी आपके साथ आशी सिंह आनंद।